लास्ट हमने पढ़ा उत्री पश्चमी मरुस्तली परदेश आज बौतिक परदेश में दूसरा बौतिक परदेश पढ़ेंगे मद्धे अरावली परवतिय परदेश लास्ट हमने पढ़ा उत्री पश्चमी मरुस्तली परदेश आज बौतिक परदेश में दूसरा बौतिक परदेश पढ़ेंगे मद्धे अरावली परवतिय परदेश लास्ट हमने पढ़ा उत्री पश्चमी मरुस्तली परदेश आज प्यारे विच्चारतियों हेडिंग मना मध्य अरावली पर्वत्य प्रदेश देखें दोस्तों ये जो अरावली पर्वत्संक्ला है ये भारत की नहीं मैं क्या कहना आपसे भारत की ही नहीं ये विश्व की प्राचिंतम पर्वत्संक्लाओं में से एक है ये है विश्व की प्राचिंतम पर्वत्संक्लाओं में एक है कौन अरावली पर्वत्संक्लाओं अब सुनो ध्यान से अब आपसे पूछें कि राजस्तान की सबसे प्राचिन परवत संकला क्या कहोगे अरावली परवत संकला बारत की सबसे प्राचिनतम परवत संकला अरावली परवत संकला और ये विश्वे की प्राचिनतम परवत संकलाओं में एक है इसकी तुलना ये वेर इंपोर्टेंट क के कौनसा महादिप? नौर्थ ऑमेरिका, उत्री अमेरिका महादिप के अपलेशियन परवत से की जाती है, कौनसे परवत से की जाती है? अपलेशन परवत से, यह very important पाथ है, ठीक है? अब सुनो यह जो अरावली परवत संकला है, इसे विश्णु पुरान में, विश्णू पुरान में क्या का गया है परिपत्र कहा गया है क्या का गया है परिपत्र ठीक है अब देखो बारत के संद्र में एक बात करता है सुनो यह अपना भारत है सुनना प्यारविद्धार के ध्यान से सुनना यहीं बात समझने की सकती है यह कौन अपना भारत है और इ में अध्यांत से हैं येुज़ कौन सा राज्य है? गुज़ाग सा राज्य है? राजस्थान, ये यह कौन सा रज्य है हर्याना और यह कौन सा रज्य है या कैंदर सासित प्रदेश दिल्ली आप से पूचता है कि भारत में डक्षिन से उत्तर की और कुजरात, राजस्थान, हर्याना और दिल्ली में फैली हुई एक परवत सरंकला है जिसे हम किस नाम से जानते हैं अरावली परवत सरंकला के नाम से जानते हैं, यहां से अगली बात कर लें, कि अरावली की उत्पत्ति, वेर इंपोर्टेंट है यह, अरावली की उत्पत्ति को लेकर, बहुत क्यों सरंकले था, देखो, अरावली की जो उत्पत्ति है, वो आप से पूछे, कि कब हुई, कब हुई, तो आज से लगभग 65 करोड़ वार्स उर्वे अरावली की उत्पत्ति आप से पूचा आवली की उत्पत्ति कौन से काल में हुई कौन से काल में हुई तर क्या कहोगे प्री केंब्रियन काल में हुई अरावली की उत्पत्ति कौन से काल में हुई प्री केंब्रियन काल में हुई कितने साल पहले हुई आज से 65 करोड़ वर्स पूर वह हुई दौन बारते याद देखें ठीक है अब देखो जब अरावली की उत्पत्ति हुई थी 65 करोड़ वर्स पूर पर यूरोप है, अफ्रिका है, उत्रिया अमेरिका, दक्षिन अमेरिका, अंटार्टिका, उस्टलिया है, उसानिया माधि पे, इनकी तरह से ये जो पर्थवी थी, जो स्थल खंड था, ये बिखरा हुआ नहीं था, एक पिंड के रूप में था, इसी पिंड को क्या नाम दिय हुई थी, तो अरावली की उत्पत्ति किस पर हुई, पेंजिया पूर हुई, कौन सी किरिया से, पेंजिया के, आंत्रिक, शंकुचन की किरिया से, अरावली की उत्पत्ति हुई, लेकिन ये दिया आप से पूछे, कि जब इस पेंजिया का विबाजन हुआ, आप जानते है ट्रियासिक युग था और इसी ट्रियासिक युग में पेंजिया डिवाइड इंटू टू पार्ट्स ये पेंजिया का नौर्थ और ये साउथ पेंजिया के उत्री भाग को का गया था अंगारा लेंड और पेंजिया के दक्षने भाग को का गया था गौंडवाना लेंड औ और जब पेंज्या का विवाजन हुआ तो यह जो अरावली है कौनसे बुखन्ड पर आगी गॉंडवाना लेंड कीजा व्य है ! आप से पूचा जाएं अरावली परवत्संगला, कौनसे बुखन्ड का अवसेस है तो कौनसे बुखंड का अवशेस है, क्या कहोगे आप, गौनडवाना लेंड, बुखंड का अवशेस है, क्लियर, अब देखो इसी अरावली के बारे में आगे और बात रे करते हैं, सुनना मेरे प्यारे विद्धार्तियों, जब यह अरावली है, इसकी उत्पत्ती विती, तो ये उत्पत्ति के समय कैसा परवत था। उच्छा वलित्य मोड़दार परवत। आप से क्योशन पूचा गया। कि अरावली परवत स्रंकला है। वो अपने निर्मान काल के समय कैसा परवत था। क्या काओगे। उच्छा वलित्य मोड़दार परवत। जैसा की आज हिमा लेकिन प्यारे professors हो इसी की स्ति वर्तमान स्ति पूजले कि वर्तमान में अरावली कैसा परवत है कि प्यारे आरावली पर्वत वरतमान में आउसिस्ट पर्वत कहला ता है मिर्मान काल के समय कैसा पर्वत ता ऊंचा वलित मोड़ार पर्वत था एक है यहां से डिरेक्ट आप से क्यों सन पूछ लेता है अरावली की उत्पत्ति के बाद हम मेक्स्ट अच्छ क्लास में बात करेंगे अरावली का विस्तार तब तक के लिए धन्यवाद